फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज मैं बिल्कुल नई रेसिपी लेके आई हूँ, वो है बचे हुए आटे का नूडल्स रेसिपी। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो ये दो रोटी के बराबर आटा बच गया था, तो उसे हम सूखे आटे में डीप कर लेंगे और इसे हम रोटी के जितना पतला बेल कर तैयार कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं, थोड़ा सा चकले में भी सूखा आटा लगा लेते हैं ताकि ये चिपके ना, और हल्की हल्की हाथों से इसे बेल लेंगे। सेम जैसे हम रोटी बेलते हैं, बस उतना पतला ही बेलना है, उससे ज़्यादा मोटा नहीं बेलेंगे हम। तो ये देखिए, इसी तरीके से अच्छी तरीके से राउंड शेप में हमें बेल कर तैयार कर लेना है। और देख सकते हैं अच्छी तरीके से मैंने बेल कर भी तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे लंबी लंबी काट लेंगे, जैसे नूडल्स रहता है लंबी लंबी, ऐसे ही हमें काटना है। और इसका परत देख सकते हैं बिल्कुल पतला है। तो बस एक नाइफ यानी चाकू की सहायता से हम इसे लंबी लंबी काट लेंगे। आपको जितना मोटा पसंद है उस हिसाब से मोटा पतला यानी काट सकते हैं। तो मैं थोड़ी मोटी ही काटूंगी और इस तरीके से हमें फटाफट से लंबी लंबी काट कर तैयार कर लेना है। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। अगर आप एक बार इस तरीके से बनाकर खाइएगा तो आपका बचा हुआ आटा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाएगा, बिल्कुल बर्बाद नहीं होगा और हर वक्त आप झटपट से बनाकर खा भी सकते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो इस तरीके से लंबी लंबी काट लेना है और थोड़ा सा इसमें सूखा आटा लगा लेंगे ताकि इसे हम जब हटाएं तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपके और बिल्कुल अच्छी तरीके से इसका लच्छा निकल के बाहर आए। तो ये आप देख सकते हैं, अगर आपको लगे कि थोड़ी बहुत चिपक रही है तो सूखा आटा लगा लें। और ये देखिए बिल्कुल लंबी लंबी हमारी नूडल्स बनकर तैयार है। तो ये देखिए, और थोड़ी बहुत चिपक रही होगी तो उसे आप हटा लें। तो ये देखिए, तो इसी तरीके से हम सारे हटाकर तैयार कर लेंगे। और देख सकते हैं काफ़ी लंबी लंबी बनकर लच्छा तैयार हुई है। तो बस ऐसे ही हमें हटा लेना। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट लंबी लंबी कटकर तैयार हुई है। तो आप चाहें तो दूसरे शेप में भी काट सकते हैं या इसे थोड़ा पतला भी काट सकते हैं। और फिर हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे, इस तरीके से रख लेंगे और इसे हम पकाएंगे। तो इसे पकाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन या कढ़ाई में दो कप पानी डालकर पानी को हम गर्म कर लेंगे एक उबाल आने तक। और पानी जब गर्म हो जाएगा तब हम ये लच्छा डालेंगे। तो एक जगह नहीं डालना है, इस तरीके से हल्की फैलाते हुए हमें इस लच्छे को डालना है और ज़्यादा हमें नहीं पकाना है, पाँच मिनट बस पकाना है, चार से पाँच मिनट। आप चाहे तो इसमें थोड़ा नमक अभी डाल सकते हैं या फिर आप बाद में भी डाल सकते हैं। तो रोटी में ऑलरेडी यानी जो बचा हुआ आटा था उसमें थोड़ी नमक थी तो मैं नहीं डाल रही हूँ। तो इसे चलाते हुए यानी पाँच मिनट तक हम पका लेंगे। और देख सकते हैं अच्छी तरीके से ये उबल गई है पाँच मिनट में और पक भी गई है। तो बस हमें कुछ नहीं करना है।
इसे चलाकर एक बार मिक्स कर लेना है और गैस की फ्लेम को हमें बंद कर लेना है। तो चलिए इसे हम छान लेते हैं। तो एक छन्नी की सहायता से हम इसका सारा पानी छान लेंगे और इसका पानी जो भी है एक्स्ट्रा उसे हम निकलने देते हैं। तो ख़ास ट्रिक इसमें यह है कि आप जब भी इसे छानें तो तुरंत छानने के बाद इसमें ठंडा पानी डाल लें ताकि ये जो कुक होना है वहीं बंद हो जाए और जल्दी से ये ठंडा हो जाए, ओवर कुक ना हो। तो बस इसका पानी हम निकलने देते हैं, छनने देते हैं और फिर हम तैयारी कर लेते हैं कुछ सब्जियों का। तो इसमें दो टुकड़े बटर का हम डाल देंगे एक पैन में और बटर को हम पिघला लेते हैं चलाते हुए और फिर हम इसमें डालेंगे दो से तीन टुकड़ा लहसुन, एक पिंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और एक मीडियम साइज़ का प्याज। सबको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में काट ली हूँ और इसे हम चलाते हुए तीन से चार मिनट तक पका लेंगे, हल्की सॉफ्ट होने तक, हल्की सुनहरी कलर आने तक। तो बस ऐसे ही चलाते हुए हमें पका लेना है। जैसे ही सॉफ्ट हो जाए प्याज, तब इसमें हम डालेंगे कटा हुआ शिमला मिर्च और कटी हुई गाजर। फिर दोनों को चलाते हुए मिक्स कर लेना है और इसे हम तीन मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि शिमला मिर्च और गाजर हमारी थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। ज़्यादा भी हमें नहीं पकाना है, इसमें क्रिस्पीपना रहना चाहिए। तो बस तीन मिनट बाद जैसे ही हमारी सब्ज़ियाँ पक जाएगी तब हम इसमें डालेंगे ये बॉयल किया हुआ जो आटा का नाश्ता हम बना रहे हैं वो डाल लेना है लच्छा। और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डालेंगे और एक चम्मच रेड चिली सॉस, आधी चम्मच के करीब इसमें डालेंगे सोया सॉस और एक चम्मच हम इसमें भरकर डालेंगे टमाटो केचप। तो बस थोड़ा सा आप चाहे तो हरी प्याज भी डाल सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल हो तो, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। बस कुछ नहीं करना है हमें, इसे चलाते हुए अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। है तो नमक का ध्यान रखें, अगर आप पहले नमक डालें तो बाद में थोड़ा कम डालें, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा जितना आपको पसंद है। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से पककर तैयार हो गई है और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। तो फटाफट से गैस की फ्लेम को बंद कर लेते हैं और इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से ये नूडल्स बनकर तैयार हुई है। तो आपका बचा हुआ आटा बिल्कुल भी वेस्ट नहीं वेस्ट नहीं जाएगा। अगर इस तरीके से आप बनाकर खाइएगा तो बच्चे और बड़े को सभी को पसंद आएँगे। तो बस बनाना भी आसान है और टाइम भी ज़्यादा नहीं लेता है। तो आप फटाफट से बनाइए, खाइए और हम हमें कमेंट्स बॉक्स में बताइए कि कैसी बनी। तो ये देखिए मैंने सर्व कर लिया है। तो मेरी वीडियो कैसी लगी? अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो इसके ऊपर से हम थोड़ा सा और हरा प्याज डाल देते हैं, देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी टेस्टी लगती है। अगर पसंद है तो डालें, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। तो मैं तो चल रही हूँ खाने के लिए। तो मेरे वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और बताइएगा, और आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।